हेलो बच्चों, मेरा नाम है जगदीप और मैं पिछले 18 सालों से इकोनॉमिक्स पढ़ा रही हूँ। इन 18 सालों में मैंने हर बोर्ड के बच्चों को पढ़ाया है, इसलिए मुझे सभी बोर्ड्स के पेपर पैटर्न्स और आंसरिंग टेक्निक्स की नॉलेज है। बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि इस साल मैं कई सारे टॉपिक्स पर नोट्स और टेस्ट्स रिलीज़ करूँगी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आप बिल्कुल भी मिस करना नहीं चाहोगे। ठीक, तो बच्चों विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलते हैं लेक्चर में। बच्चों, पिछली क्लास में हमने टोटल utility और Marginal Utility के रिलेशनशिप के बारे में बात की थी। इस क्लास में हम law of diminishing marginal utility के बारे में बात करेंगे। ठीक, सो ये जो लॉ है पहली बार प्रोफेसर गोजेन ने दिया था और इसीलिए इस लॉ को हम Gosen's first law of consumption भी बोलते हैं। ठीक है, बाद में अल्फ्रेड मार्शल, इनका नाम आपने पीछे किसी एक वीडियो में भी सुना होगा, बाद में प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने अपनी बुक प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स जो कि 1890 में पब्लिश की थी उन्होंने, उन्होंने इस लॉ को फर्दर अप किया था और इसे डिटेल में डिस्कस किया था। अब ये लॉ क्या कहता है? ये लॉ कहता है कि as a consumer consumes more and more units of a commodity, utility derived from each successive unit tends to decrease. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब ये क्या बोल रही है स्टेटमेंट कि भाई जैसे ही कंज्यूमर एक कमोडिटी की यूनिट्स कंज्यूम करना शुरू करता है, बढ़ाना शुरू करता है कंजम्पशन उसका, हर एक एडिशनल यूनिट, हर एक सक्सेसिव यूनिट से मिलने वाली utility कम होने लग जाती है, डिक्रीज होने लग जाती है। ठीक, हम अपनी पिछले वीडियो वाली कमोडिटी पे ही कांस्टेंट रहेंगे। हमारी पिछले वीडियो में जो हमने कमोडिटी ली थी वो थी मैंगो स्लाइसेस। ठीक है, अब जब भी आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है explain the law of diminishing marginal utility, तो आपने इसकी एक्सप्लेनेशन शुरू करनी होती है स्टेटमेंट से, लॉ की स्टेटमेंट से। ठीक है, अब स्टेटमेंट देखते हैं। तो लॉ की स्टेटमेंट शुरू होती है अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट। इसको हम सीट्रस पैराबल्स भी बोलते हैं और माइक्रो इकोनॉमिक्स के ज़्यादातर लॉ जो हैं इसी स्टेटमेंट से शुरू होंगे। ठीक है, so other things remaining constant, the additional benefit a person derives from a given increase in his stock of a thing diminishes with every increase in the stock that he already has. ठीक है, अब ये स्टेटमेंट क्या बता रही है कि भाई एक कंज्यूमर जब एक कमोडिटी जो उसके पास ऑलरेडी है या जो वो ऑलरेडी कंज्यूम कर रहा है, जब उसकी कंजम्पशन वो इंक्रीज़ करता है, उसका स्टॉक जब वो इंक्रीज़ करता है, तो उस इंक्रीमेंट से मिलने वाली खुशी, मिलने वाली बेनिफिट, मिलने वाली happiness, in this case utility, diminish होती है या कम होने लग जाती है। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने मैंगो स्लाइसेस लिए थे अपने पिछले वीडियो में। सो जब पहली मैंगो स्लाइस आप खाते हो आपको बहुत अच्छा फील होता है, बहुत हैप्पी फील होता है, तो आपकी utility हाईएस्ट होती है उस टाइम पे।
और जैसे जैसे आप थर्ड स्लाइस पहुंच जाते हो या फोर्थ स्लाइस पे पहुंच जाते हो तो आपकी जो बेनिफिट उस एडिशनल स्लाइस से, उस चौथी स्लाइस से जो है वो कम हो जाती है। तो जब आप वो चौथी स्लाइस खा रहे हो मैंगो की, तो उससे आपको मिलने वाली जो खुशी है वो कम होगी कंपेयर टू उस खुशी से जो आपको फर्स्ट स्लाइस खाने पे मिली थी। ठीक है, इस स्टेटमेंट का मतलब वो निकल के आता है। अब हमारी अदर थिंग्स बीइंग इक्वल वाली या other things being constant, other things remaining constant, ceteris paribus, जो भी आप लिखना चाहो यहाँ लिख सकते हो, इससे हमारे अजम्पशंस रूट आउट होते हैं। ठीक है, अजम्पशंस क्या हैं? बेसिकली वो सिचुएशंस हैं जो इस लॉ को स्टडी करने में डिफ़िकल्ट करती हैं, तो उन सिचुएशंस को हम एज्यूम कर रहे हैं कि भाई इन सिचुएशंस में कोई चेंज नहीं होगा। वो क्या है? तो हमारी पहली जो अजम्पशन है वो ये है कि utility जो है वो कार्डिनली यानी कि न्यूमेरिकली मेजर की जा सकती है, ताकि मैथमेटिकली इसे प्रूव करने में हमें आसानी हो। ठीक है, इसके बाद जो यूनिट्स कंज्यूम किए जा रहे हैं वो होमोजीनियस होने चाहिए। होमोजीनियस का मतलब है they are, they should be same, identical. किस किस चीज़ में? शेप में, साइज़ में, टेस्ट में, कलर में, अपीयरेंस में, जो भी उसके फिजिकल फीचर्स हैं वो सारे के सारे सेम होने चाहिए, होमोजीनियस होने चाहिए। ठीक है, फिर ये जो यूनिट्स कंज्यूम किए जा रहे हैं ये कंटिन्यूअस मैनर में कंज्यूम होने चाहिए। कंटिन्यूअस क्यों? क्योंकि अगर आपने इसमें ब्रेक दे दी तो उसके बाद जो आप यूनिट नेक्स्ट कंज्यूम करोगे ब्रेक के बाद, उससे utility जो आपको मिलेगी वो गिरेगी नहीं, वो बढ़ेगी। ठीक है, और हमें क्या, हमें क्या प्रूफ करना है? हमें प्रूफ करना है कि भाई जब कोई चीज़ हम ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो उससे मिलने वाली utility कम होती है। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है और ये जो कंजम्पशन है ये कंटिन्यूस मैनर में होनी चाहिए। Marginal utility of money should remain constant, यानी कि पैसे की जो आपकी वैल्यू है, जो आप वैल्यू देते हो पैसे को, वो सेम रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपके लिए पैसा ज़्यादा वैल्यूबल हो गया तो आप खर्चा नहीं करोगे, खर्चा नहीं करोगे तो आप कमोडिटी डिमांड नहीं करोगे, तो Marginal Utility हम कैसे स्टडी करेंगे? ठीक, उसी तरह से जो अदर कमोडिटीज़ हैं जो रिलेट करती हैं मैंगो स्लाइसेस से, या तो सब्सटीट्यूट्स जो उसके अगेंस्ट में यूज़ किए जा सकते हैं या कॉम्प्लीमेंट्स जो उसके साथ यूज़ किए जा सकते हैं, उन सारे कमोडिटीज़ के प्राइसेस चेंज नहीं होंगे, क्योंकि अगर वो चेंज होते हैं तो डिमांड फॉर मैंगो स्लाइसेस भी चेंज हो जाएगी और हम Marginal Utility स्टडी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, उसी तरह से जो कमोडिटी कंज्यूम की जा रही है उसका जो साइज़ है वो रीजनेबल होना चाहिए, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा। ज़्यादा बड़ा होगा तो बहुत कम यूनिट्स हमें कंज्यूम करने होंगे, है ना, हम ज़्यादा नहीं कर सकते, तो उसमें हम ये लॉ जो है उसे प्रूव नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें एक नंबर ऑफ यूनिट्स कंजम्पशन चाहिए। और उसी तरह से अगर बहुत छोटा यूनिट है तो बहुत ज़्यादा कंज्यूम करना पड़ जाएगा, बहुत ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम करने पड़ेंगे, तो उससे जो न्यूमेरिकल डेटा है वो थोड़ा डॉन्टिंग हो जाएगा, थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। ठीक, उसी तरह से कंज्यूमर जो है वो रैशनल होना चाहिए, यानी कि उसका जो सोल एजेंडा है, सोल एम है, वो है maximisation of his utility. And her commodity से मिलने वाली utility इंडिपेंडेंट है, दूसरी कमोडिटी की utility पे डिपेंडेंट नहीं है। For example, utility from mango different होगी from utility obtained by consuming apple. ठीक है, अब अगर आपके एग्जाम में सिर्फ assumptions ही पूछे हैं, है ना, explain the assumptions to the law of diminishing marginal utility, तो आपको ये सारे assumptions डिटेल में एक्सप्लेन करने होंगे एंड जहाँ पॉसिबल है वहाँ एग्जाम्पल भी देना। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिए थे उसी तरह से आपको भी एग्जाम्पल देने होंगे। पर अगर लॉ में आप लिख रहे हैं तो वन लाइनर्स आर इनफ। अब इसके आगे जो स्टेप है लॉ वाले आंसर में वो होता है utility schedule and utility diagram. ठीक, तो अब हम देखते हैं utility स्केड्यूल हम कैसे बनाएंगे। तो ये है हमारा utility स्केड्यूल। हमारे स्लाइसेस ऑफ मैंगो दोबारा से यहाँ आ गए हैं और ये marginal utility के फिगर्स हैं। We can see marginal utility गिर रही है, फिर ज़ीरो हो रही है और फिर माइनस टू हो रही है। तो जब आप अपने लॉ का आंसर लिखेंगे तो आपको इस टेबल को थ्री टू फोर लाइंस में एक्सप्लेन करना होगा। कैसे एक्सप्लेन करेंगे? In the above table we can see that utility is falling right from the beginning but it remains positive until the consumption of fifth unit. At the sixth unit, utility becomes zero, indicating maximum satisfaction, and with further consumption of the seventh unit, utility turns negative. ठीक, अब इसके आगे जो हमें चीज़ करनी है वो है डायग्राम। हमें डायग्राम बनाना है। सो हम डायग्राम इधर ही बना लेते हैं। कुछ इस तरह से हमारा डायग्राम बनेगा। पहले हम स्केल्स लिख लेते हैं क्योंकि उसके बाद ही हम लाइंस ड्रॉ करेंगे। सो हमारी स्केल्स हैं ten, eight, six, four, two, zero, minus two. ठीक, तो ये हो गई हमारी वाई एक्सिस और ये हो गई हमारी एक्स एक्सिस। वाई एक्सिस पे हम मेजर कर रहे हैं marginal utility और एक्स एक्सिस पे हम मेजर कर रहे हैं मैंगो स्लाइसेस। ठीक है, मैं थोड़ा अंदाज़न लिखूंगी, यहाँ पे मेरे पास एग्जैक्ट स्केल्स नहीं हैं। सो ये one, two, three, four, five, six and seven. ठीक है, अब हम इसे प्लॉट कर लेते हैं। So at first slice of mango marginal utility was ten, second पे एट, थर्ड पे सिक्स, फोर्थ पे फोर, फिफ्थ पे टू, सिक्स पे ज़ीरो और सेवेंथ पे माइनस टू। इसे फ्री हैंड ड्राइंग बना देते हैं एक बार। आप लोगों के डायग्राम्स शायद मुझसे ज़्यादा बेटर दिखें क्योंकि आप लोगों के पास एग्जैक्ट स्केल्स होंगी। अब इस कर्व को हम नाम दे देते हैं। क्या है इस कर्व का नाम? इसका नाम है marginal utility. ठीक है, ये जो पॉइंट था हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, ये था पॉइंट ऑफ Of what? Comments करके बताएं। अगर नहीं आता है तो पिछला वीडियो देखें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसे मिस करना अफोर्ड नहीं कर सकते। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें इस डायग्राम को एक्सप्लेन करना है। कैसे एक्सप्लेन करेंगे, मैं लिख नहीं रही हूँ, सिर्फ बता रही हूँ, ध्यान दें और नोट्स बनाएं। ठीक है, सो एक्सप्लेन करते समय हम लिखेंगे from the above diagram we can see that Y axis measures marginal utility, X axis is measuring mango slices, M U is the marginal utility curve. We can see that the marginal utility curve is sloping downwards from left to right, indicating that marginal utility of mango slices tends to diminish as consumption of mango slices tends to increase. Until the fifth unit, marginal utility is declining but is still positive. At the sixth unit, marginal utility becomes 0, and with a further increase in consumption of the seventh unit, marginal utility falls further and becomes negative. ठीक है, इस तरह से आपने जो है इस डायग्राम को एक्सप्लेन करना है। इस एक्सप्लेनेशन के साथ ही आपका लॉ ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी का जो क्वेश्चन है वो पूरा हो जाता है। कई सारे टीचर्स स्ट्रेस करते हैं कि आपने वन लाइनर्स में एक्सेप्शंस भी लिखने चाहिए, कहीं नहीं करते हैं। अकॉर्डिंग टू मी अगर आप एक्सेप्शंस को वन लाइनर्स में लिख दें तो अच्छा रहेगा। हर एक बोर्ड में एक्सेप्शंस के लिए अलग रेगुलेशन है। कई सारे बोर्ड्स एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चा एक्सेप्शंस भी लिखे, कई सारे बोर्ड्स, अम, एक्सेप्शंस स्पेसिफिकली अगर पूछ रहे हैं तो ही एक्सपेक्ट करेंगे कि बच्चा एक्सेप्शंस लिखे। पिछले तीन वीडियोस की तरह इस वीडियो में भी आपको कुछ multiple choice questions description box में मिलेंगे। अगर आपको उनके आंसर्स आते हैं तो उनका आंसर comment box में ज़रूर लिखिएगा। तो दोबारा मिलेंगे एक्सेप्शंस के साथ। Bye now, take care.